Hi friends, welcome back to my channel. Friends, आज हम बहुत ही काम की चीज़ सीखने वाले हैं जिससे आप घर पे ही बैठे बैठे पैसे अर्न कर सकते हो। इसकी पैकिंग प्राइसिंग भी मैंने लास्ट में बताई है, तो प्लीज़ ये वीडियो लास्ट तक ज़रूर देखना और ये आपके बच्चों को भी बहुत ज़्यादा पसंद आने वाला है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो chocolate cookies बनाने के लिए सबसे पहले एक बोल में डालडा लेंगे जो कि two and half table spoon है। फिर बटर लेंगे जो कि सेम क्वांटिटी में यानी कि two and half table spoon है। अब यहाँ पे अगर आप डालडा का यूज़ नहीं करना चाहते हो तो आप बटर को डबल क्वांटिटी में ले सकते हो। अब इन दोनों को हम अच्छी तरह से मिक्स करके क्रीमी टेक्सचर तक लेकर आएंगे। इस तरह से इतना क्रीमी जो ये दिख रहा है, इतना क्रीमी होना चाहिए। अब एक बोल में मैंने मैदा लिया है थ्री फोर्थ कप और कोकोआ पाउडर लिया है वन एंड हाफ टी स्पून और दोनों को बहुत ही अच्छी तरह से छान लिया। ये जो cookies है ना फ्रेंड्स, ये बहुत ही टेस्टी बनती है और आपके बच्चों को तो बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी। घर पे बनाने के बाद घर वाले तो इसे तुरंत ही चट कर जाएंगे। इसके बाद जो हमने बटर का क्रीमी मिक्सचर बनाया था उसमें हम ये कोकोआ पाउडर और मैदा वाले मिक्सचर को ऐड करेंगे और उसको मिक्स करेंगे। अब हम इसमें पीसी हुई चीनी और वेनिला एसेंस डालेंगे। पीसी हुई चीनी जो हमारे घर की रेगुलर यूज़ होने वाली चीनी होती है उसको ही मिक्सी में ग्राइंड कर लेंगे। अब चम्मच को साइड में करके, हाथों को क्लीन करके, हाथों का यूज़ करके बहुत ही अच्छी तरह से सारी चीज़ों को मिक्स करके एक डो बना लेंगे। अगर आपको डो बहुत ड्राई लग रहा है, क्योंकि कोकोआ पाउडर यूज़ करने से थोड़ा ड्राई हो जाता है, तो एक दो चम्मच दूध का ऐड कर सकते हैं। अब इस डो को 10 मिनट के लिए रेस्ट होने के लिए रख देंगे। उसके बाद रेस्ट होने के बाद इसको निकाल कर इसके छोटे-छोटे बॉल्स बना लेंगे और बॉल्स बनाने के बाद इसको हाथों में इस तरह से दबा के उसको फ्लैट कर लेंगे, या तो फिर आपको जो भी शेप चाहिए आप उस शेप से कुकी कटर से उसको कट करके शेप दे सकते हैं। इसके बाद इसके ऊपर थोड़ा चोको चिप्स ऐड करेंगे और थोड़ा प्रेस कर देंगे ताकि चोको चिप्स जो है वो, अ, कुकी से बाहर ना आए। इसके बाद जो मेरी बेकिंग ट्रे थी उसको मैंने थोड़ा सा ऑयल और मैदा डस्ट करके उसको रेडी कर लिया है ताकि कुकी चिपके नहीं। और इस तरह से सारी cookies को शेप दे के मैंने रख दिया है। अब इसको हम 170 डिग्री पे 10 मिनट के लिए बेक कर लेंगे। बेक होने के बाद आपको लगेगा कि ये कुकी बहुत सॉफ्ट है, लेकिन इसको ट्रे पर ही थोड़ा ठंडा, हल्का सा ठंडा करने के बाद इसको धीरे से चाकू की मदद से निकालते हुए उसको ग्रिल ट्रे पर या जाली वाली ट्रे पर रख देना है ताकि वो सब तरफ से अच्छी तरह से ठंडा हो सके। ठंडा होने के बाद ही आपकी कुकी क्रिस्पी होती है, क्रिस्पी बन के आती है और बनने के बाद ये बहुत ही टेस्टी लगती है। बात करते हैं प्राइसिंग की, तो आप 200 ग्राम्स के बॉक्स के लिए 70 टू 80 रुपीज़ चार्ज कर सकते हो और इस तरह के कंटेनर इजीली मार्केट में मिल जाते हैं, इनमें आप पैक कर सकते हो। तो फ्रेंड्स, नेक्स्ट वीडियो में मैं आपके लिए लेके आने वाली हूँ काजू बादाम की बहुत ही टेस्टी और आसान cookies. तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा ताकि मेरे वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके और मेरी वीडियोस को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। Thank you.